Hello everyone, welcome to G Centrick. और इस लेक्चर से हम स्टार्ट करेंगे नेटवर्क थ्योरी Crash Course में Maximum Power Transfer Theorem, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एमपीटीबी बोलते हैं, Maximum Power Transfer Theorem। अब ये मैक्सिमम पावर इलेक्ट्रिकल ईसी इन दोनों में क्या रोल प्ले करता है, इलेक्ट्रिकल ब्रांच या ईसी ब्रांच में, ये सब कुछ मैंने विस्तार से G-Centrick एप्लीकेशन में जो फुल वर्जन है उसमें बताया है। बहुत इंजॉय भी किया होगा। प्रैक्टिकल, आपको मैंने प्रैक्टिकल एग्जाम्पल लेके, आप मोबाइल चार्जर परचेस करने जाते हैं या एसी परचेस करने जाते हैं तो एक मोबाइल चार्जर जब परचेस करने जाते हैं तो हम बिजली का बिल नहीं पूछते हैं, बट एसी परचेस करने जाते हैं तो बिजली का बिल बहुत मैटर करता है, है ना। पावर रेटिंग कितने स्टार रेटिंग है उसका, कितना इफिशियंट है, तो ये सारा एग्जाम्पल मैंने फुल कोर्स में बताया है। अब मैं जल्दी से बता देता हूँ इस थ्योरम का थ्योरेटिकल पोर्शन क्या है। तो सबसे पहले ये थ्योरम हमारी एसी और डीसी दोनों के लिए है। डीसी में दो ये इस तरह का सर्किट बनेगा, वोल्टेज अगर आपका सोर्स रेजिस्टेंस है और ये है लोड रेजिस्टेंस। अब यहां पर अगर लोड रेजिस्टेंस आपका है ना, जल्दी जल्दी बता देता हूं मैं थ्योरी सारी के सारी, वैसे थ्योरी पढ़ाने की जरूरत नहीं Crash Course में, बट फिर भी मैंने एक समराइज कर दिया है यहाँ पे। आरएल जो है अगर ये फिक्स्ड रहा, ये फिक्स्ड रहा तो हम लोग कोशिश कर रहे कि हमारी कि जो आरएस है ये एज मिनिमम एज पॉसिबल हो, जितना भी सोर्स रेजिस्टेंस है वो मिनिमम जितना हो उतना अच्छा रहेगा। और थ्योरेटिकली बोल सकते हैं कि आरएस क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, तो मैक्सिमम पावर ट्रांसफर होगा थ्योरेटिकली, बट प्रैक्टिकली मिनिमम जितना होगा उतना अच्छा रहेगा। और अगर ये वेरिएबल है, ये आरएल का जो वैल्यू है वेरिएबल है, इसका मतलब RL equal to RS जब दोनों बराबर हो जाएंगे, load resistance equal to source resistance, इस इंस्टेंट पे आपका जो पावर होगा वो सोर्स से लोड तक मैक्सिमम फ्लो करेगा, मैक्सिमम पावर फ्लो करेगा। अब ये कैसे निकालते हैं condition RL equal to RS आई कैसे, वो इस तरीके से आई कि हम लोग का जो लोड रेजिस्टेंस उसमें पावर क्या होगा, जो करंट जा रहा है लोड में I L square into R L, ये पावर है। अब जो I L current है वो हम लोगों ने किस तरीके से निकाला वो देखती है, voltage divided by total resistance. और फिर हम लोगों ने जो डी पी इक्वल टू निकाला था इसमें करंट की वैल्यू पुट कर दी। करंट की वैल्यू पुट करने के बाद इसका मैक्सिमम मिनिमा निकालते हैं तो first differentiation with respect to R L, क्योंकि वेरिएबल क्या है आपका लोड रेजिस्टेंस, वो इक्वल टू करके जीरो कर दिया। वो जीरो करने के बाद ये कंडीशन निकल के आती है। समझ में आया? ये आप अगर प्रॉपर थ्योरी लेक्चर देखोगे तो उसमें सब कुछ समझ में आएगा। अब बात करें एसी की, तो सबसे ज्यादा एसी में स्टूडेंट्स को दिक्कत आती है। एसी में क्या होता है, पहला अब देखिए यहाँ पे एसी का आपको सर्किट कुछ इस तरीके से नजर आएगा, एक वोल्टेज एसी वोल्टेज सोर्स या करंट सोर्स कुछ भी हो सकता है। यहां पर आपको सोर्स इंपीडेंस होगा, सोर्स इंपीडेंस में R S plus J X S ये हुआ। हो सकता है सिर्फ रेजिस्टेंस हो, सिर्फ रिएक्टेंस हो, इस तरीके से भी चीजें हो सकती है। मैंने अभी जनरलाइज ले लिया है यहाँ पे। हो सकता है यहाँ प्लस की जगह माइनस भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, सब कुछ हो सकता है। अब यहाँ पर जो लोड है वो अलग-अलग हो सकते हैं। तो अभी मैंने किससे रिप्रेजेंट कर दिया है, ZL से रिप्रेजेंट कर दिया है। और इसमें चार केस ले लिए कि सपोज करिए पहला केस है कि ZL अगर रेजिस्टेंस सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस रहता है, मतलब कि यहाँ ZL की जगह पे सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस रहता है, तो यहाँ पर आर एल किसके बराबर होगा, मोड ऑफ इंपिडेंस, मतलब जो जेड एस है उसका इंपिडेंस मतलब मैग्नीट्यूड निकालना है। इसका मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं, मोड जेड एस का मतलब है कि under root R S square plus XL XS का स्क्वायर, ठीक है, इस तरीके से। तो ये कंडीशन कैसे आई है, ये कंडीशन वापस पूरा का पूरा ऐसा प्रोसीजर किया है हम लोगों ने, वहाँ से ये कंडीशन निकली है। इसका मतलब है कि लोड अगर यहाँ पर सिंपली एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, उस रेजिस्टेंस की वैल्यू अगर मोड ऑफ इंपिडेंस मतलब इंपिडेंस का जो मैग्नीट्यूड है उसके बराबर हो जाती है, उस कंडीशन पे पावर जो भी फ्लो होगा वो मैक्सिमम फ्लो होगा, ठीक है। तो ये कंडीशन है सारी की सारी। अब सपोज करिए जो ZL है ये RL plus J XL के फॉर्मेट में हो और जो वेरिएबल क्वांटिटी हो सिर्फ और सिर्फ आपकी रेजिस्टेंस हो, है ना। यहां पर भी वेरिएबल आपका क्या था, रेजिस्टेंस वेरिएबल ही था, यहां पर वेरिएबल सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस हो। उस केस में RL की वैल्यू कैसे निकालेंगे, R S square, R S square plus XL और XS, मतलब सॉरी XS और XL, जो भी आपका जो XL है और XS है, इन दोनों का एडिशन का स्क्वायर। अब बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहां पर अगर कैपेसिटेंस होता, सपोज करिए ये माइनस होता, यहां पे ये माइनस होता, माइनस एक्सएल, तो हम यहां पर भी आपका माइनस लगाते, है ना। हो सकता है कैपेसिटिव नेचर का लोड होता, आरसी लोड होता, आरसी लोड होता तो यहां पर माइनस हो जाता, है ना। इसको मैं हटा देता हूं यहां पे, नहीं तो ये भी माइनस लगेगा आपको। सपोज करो यहाँ माइनस होता तो यहां पर भी हमें माइनस लेना है, ठीक है, क्योंकि मैंने थ्योरेटिकल पोर्शन में क्वेश्चन कराया था तो वहां पर मैंने, आप चैट बॉक्स में देखोगे तो वहां पर गलती से मैंने ये माइनस नहीं लगाया था, बट मुझे लगाना था, इसलिए मैंने वापस चैट बॉक्स में एक सॉल्यूशन करके फोटो लगाया है आपको, है ना। तो वो चैट बॉक्स में नेटवर्क थ्योरी जिन लोगों ने भी परचेस करा G-Centrick एप्लीकेशन पे, तो नेटवर्क वाले चैट सेक्शन में जाके देखना, स्क्रॉल करना, आपको फोटो नजर आएगा Maximum Power Transfer का पूरा सॉल्यूशन करके दिया है मैंने, ठीक है। तो वो बात मैंने यहाँ पर भी रिमाइंड कर दी, क्योंकि जल्दीबाजी में मुझसे भी गलती हो गई है तो आपसे गलती नहीं हो जाए, इस वजह से ध्यान रखना है ना। चलिए थर्ड नंबर आपका जो ZL है, थर्ड केस ऐसा हो सकता है कि अगर रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस दोनों और वेरिएबल रिएक्टेंस है तो ये रिएक्टेंस की वैल्यू क्या होगी, रिएक्टेंस की वैल्यू होगी माइनस एक्सेस के बराबर, मतलब जो भी एक्सेस है उसका निगेटिव, जो भी एक्सेस है उसका निगेटिव लेना है। फोर्थ केस ऐसा है कि पूरा का पूरा इंपिडेंस ही, मतलब पूरा इंपिडेंस मतलब रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस दोनों वेरिएबल हो, है ना, पूरा इंपिडेंस, तो उस केस में ZL equal to complex conjugation, है ना, ये कॉन्जुगेशन ऑफ, ये कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेशन बोलते हैं। कॉन्जुगेशन में इमेजिनरी पार्ट क्या होता है, रिवर्स हो जाता है, मतलब ZS। तो ZS का ये जो ZS है इसका कॉन्जुगेशन मतलब कि जो भी यहाँ पे साइन रहेगा जो इमेजिनरी पार्ट का, उसका उल्टा लगाना है यहाँ पे, है ना। तो आपको क्वेश्चंस भी करवा दूंगा। तो ये चार केस हम लोगों ने Maximum Power Transfer theorem में बहुत ही डिटेल वर्जन में डिस्कस करे हैं। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बता देता हूं कि ग्राफ था जहां पे पावर और लोड रेजिस्टेंस के बीच में ग्राफ था, जहां पर Maximum Power Transfer हमें यहां पे कहीं मिडिल में जाके मिलता है, ठीक है, जहां पे मिडिल में मिलता है और उस कंडीशन पे R L equal to R S होता है। बट इफिशियंसी से हमें कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, है ना। देखिए पा-, मैक्सिमम पा-, पावर और इफिशियंसी, अगर पावर ज्यादा मैक्सिमम फ्लो कराने की जाएंगे तो इफिशियंसी क्या हो जाएगा, मैक्सिमम पावर अगर फ्लो होता है तो इफिशियंसी 50% ही रह जाती है, और 50% इफिशियंसी का मतलब है कि 50% लॉस। इस वजह से इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट या इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट जब बनते हैं तो हमारा पावर मैक्सिमम करने का मोटिव नहीं होता है, वहाँ इफिशिएंट बनाना मोटिव है, क्योंकि 50% लॉस मतलब अगर 3 किलोवाट बिजली है तो 1500 आपका वाट तो क्या हो गया, 1500 वाट तो आपका, अ, लॉस में चले गया। इसी वजह से हमारा इलेक्ट्रिकल माइंडसेट से अगर हम लोग मैक्सिमम पावर देख रहे हैं तो वहां पे हमारा एफिशिएंसी को ज़्यादा तवज्जो देंगे। और इलेक्ट्रॉनिक्स स्टूडेंट के लिए क्या है कि बिजली का बिल मैटर नहीं करता, क्योंकि बहुत, बहुत ही कम पावर होता है, माइक्रो वाट मिली वाट पे काम करते, तो वहां पे पावर मैक्सिमम होना चाहिए। वहां एफिशिएंसी 50% होगा तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, बिजली का बिल थोड़ी ज़्यादा आ रहा है। आप मोबाइल खरीदने जाते हो तो दुकानदार से ये थोड़ी बोलते हो इसका बिजली का बिल कितना आएगा चार्जिंग करते टाइम पे, ठीक है। बट एसी खरीदने पहुंचते हो दुकान मोबाइल वाले से क्या पूछते हो कि ईयरफोन में आवाज़ आएगा कि नहीं अच्छा, है ना। साउंड अच्छा आने का मतलब क्या, Maximum Power Transfer Theorem लगता है वहां पे। चलिए बाकी वो सारी डिटेल अभी मैं नहीं बताऊंगा यहाँ पे। सेकेंड आपका ये वाला मैंने एक डेरिवेशन करवाया है आपको फुल कोर्स में, मैक्सिमम पावर का रजिस्टिव सर्किट पे P maximum equal to V T H square upon four R T H. ये फॉर्मूला बहुत काम का है, इससे भी आप लोग डायरेक्टली अगर वी टी एच और आर टी एच अगर आपको पता है किसी नेटवर्क का तो आप डायरेक्टली मैक्सिमम पावर निकाल सकते हो, ठीक है। इसका डेरिवेशन बताया। सेकंड एक थर्ड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर एक सर्किट दे रखा है और ये दूसरा सर्किट दे रखा है, यहां से लगा के पहले सर्किट से दूसरे सर्किट तक अगर Maximum Power Transfer होता है तो उस कंडीशन में जो सोर्स वोल्टेज होता है आपका वी एस सोर्स वोल्टेज, वो क्या हो जाता है, हाफ हो जाता है, वोल्टेज हाफ हो जाता है, ठीक है। ये वाली चीज मैंने आपको मैक्सिमम एफिशिएंसी, मैक्सिमम पावर हम लोगों ने मैक्सिमम एफिशिएंसी और पावर जब निकाले थे डीसी मशीन में, इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट के लिए बोल रहा हूँ, वहां पर भी ये चीज बताई थी कि जब भी पावर मैक्सिमम होता है तो वोल्टेज क्या हो जाता है, हाफ हो जाता है, जो सोर्स वोल्टेज है वो हाफ हो जाता है। इसी वजह से ट्रांसमिशन लाइन में हम लोग मैक्सिमम पावर फ्लो नहीं कराते क्योंकि वोल्टेज हाफ हो जाएगा तो फिर तो बहुत दिक्कत है, है ना। तो यहाँ का टर्मिनल वोल्टेज जो रहेगा, ये जो हमें वोल्टेज मिलेगा यहाँ पे, वो क्या हो जाएगा, इस वोल्टेज का भी सोर्स वोल्टेज का हाफ मिलेगा हमें एक सर्किट से दूसरे सर्किट में जाते टाइम पे। एक क्वेश्चन भी करा दूंगा मैं इसके ऊपर, ठीक है। तो ये all about the theory of Maximum Power Transfer Theorem, इसके ऊपर इतना थ्योरेटिकल पोर्शन मैंने बता दिया है शॉर्ट फॉर्म में, क्योंकि ये क्या है, Crash Course है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं जल्दी से। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल होते हैं इसके। Consider the circuit shown in the figure, है ना। देखिए मैंने ज्यादातर क्वेश्चंस आपके डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वाले लिए, क्योंकि स्टूडेंट को यहीं पे दिक्कत होती है ना, सिंपल सिंपल क्वेश्चन नहीं लिए।
अब देखिए यहाँ पर इस सर्किट में पूछा the maximum power dissipated in RL resistance. अब इस आरएल रेजिस्टेंस में मैक्सिमम पावर जा रहा है, मैक्सिमम पावर जा रहा है इस आरएल में, तो यहाँ पर जो मैक्सिमम पावर है, मैक्सिमम पावर वो क्या है, VTH square upon four RTH वाला फॉर्मूला लगा देंगे। तो वीटीएच और आरटीएच फाइंड आउट कर लो तो यहाँ पे निकल आएगा। अब देखिए क्या हुआ कि यहाँ से ये कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ। सपोज करिए इस आरएल रेजिस्टेंस को हम लोग हटा देते थोड़ी देर के लिए और यहाँ पे ओपन सर्किट से वीटीएच फाइंड कर लेते हैं और आरटीएच। तो इस पूरे नेटवर्क को क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ, इस पूरे नेटवर्क को मैं कुछ ऐसा लिख सकता हूँ कि ये है हमारा वीटीएच, ठीक है, और ये हो गया हमारा आरटीएच, ये हो गया आरटीएच, और यहाँ पर वापस से ये आरएल रेजिस्टेंस कनेक्ट कर देते हैं, आरएल रेजिस्टेंस कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है, आरएल रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया। तो ये जो आरएल है हमारा मैक्सिमम पावर, ये पूरा नेटवर्क, पूरा नेटवर्क का इक्विवेलेंट कैसे, ये पूरा इक्विवेलेंट ही हो गया ना, ये इक्विवेलेंट वीटीएच और आरटीएच और वापस लोड रेजिस्टेंस हमने लगा दिया। इसका मतलब है कि आरएल किसके बराबर हो जाएगा, आरटीएच के बराबर हो जाएगा। और अब यहां से जो भी पावर फ्लो होगा, पावर फ्लो होगा, थोड़ी देर के लिए मैं कर, करंट फाइंड आउट कर देता हूँ, I L resist, I L current. तो I L current कितना हो जाएगा, VTH divided by RL plus RTH हो जाएगा, ठीक है। और पावर इसमें जा रहा है मैक्सिमम, तो मैक्सिमम पावर अगर है तो ये हमारा, क्योंकि कंडीशन लिया है ना RL equal to RTH, ये कंडीशन लग गई, मतलब जो भी अब पावर जाएगा वो मैक्सिमम, ये हो गया। अब ये I L resistance यहाँ पे हम लोग रख देंगे, तो वीटीएच का square divided by RL plus RTH का स्क्वायर इंटू आर एल। अब आर एल और आर टी एच तो बराबर है, तो इसका मतलब आर एल आर एल क्या हो गया टू, तो ये हो गया फोर, तो वी टी एच का square divided by four R L का स्क्वायर इंटू आर एल, एक आर एल से आर एल कैंसिल हो गया, ये R T H, R T H ले लो कोई दिक्कत नहीं है, ये भी आर, एक आर टी एच ही ले लो एक तरह का, है ना, आर एल और आर टी एच तो एक ही है। तो ये वाला फॉर्मूला इस तरीके से निकलता है। तो power maximum equal to V T H upon four R T H. तो ये मैं अभी हटा देता हूं अभी के लिए, क्योंकि ये किस तरीके से आता है इसका डेरिवेशन ऑलरेडी करा चुका हूं आपको, ठीक है। तो ये अभी हमारे काम का नहीं है। समझ में आ गया ये फॉर्मूला कहां से आया, तो मैंने शॉर्ट में बता दिया है ना, नहीं तो स्टूडेंट भूल जाते हैं कि सर ये फॉर्मूला कहां से लेके आ गए। अब चलिए, अब हम लोग यहाँ पे Maximum Power Transfer करते हैं, तो मैं इसको लेके कॉपी पेस्ट कर देता हूं वापस से, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे कॉपी कर दिया। कॉपी करने के बाद अब देखिएगा यहाँ पर ये हटा देता हूं मैं थोड़ी देर के लिए, है ना। अब यहाँ पे वीटीएच फाइंड आउट करना है, तो सबसे पहले वीटीएच फाइंड आउट करेंगे। तो ये हो गया हमारा यहाँ पे वीटीएच, हो गया V T H. V T H find करना है, मतलब ये टर्मिनल हमारा वी टी एच है और ये वोल्टेज ले लेते हैं वी टू। अब देखिए गलती से वी वन मत ले लीजिएगा क्योंकि वी वन ऑलरेडी आपका डिपेंडेंट वाला सिंबल है, इसलिए मैंने क्या लिया है, वी टू वोल्टेज लिया है। और ये आपका क्या हो गया है, ग्राउंड हो गया है, ये आपका ग्राउंड हो गया। अब हम लोग जल्दी से नोडल लिख लेते हैं, तो नोडल लिख लेते हैं, सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं, तो V two minus V T H है ना, नोडल इस पे लिख रहा हूँ मैं, V two minus V T H divided by one plus V two divided by two, और ये इनकमिंग करंट आ रहा है तो V one divided by two. तो इसका मतलब यहाँ पे तो बहुत सारी चीज़ें कैंसिल हो गई है, ये कैंसिल हो गया हमारा वी वन, not cancel हुआ, कैंसिल नहीं हुआ है ना, दोनों सिंबल अलग है। अब देखिए गलती से अगर मैं यहाँ we one ले लेता तो यहाँ कैंसिल कर देता, बट अभी कैंसिल नहीं होगा क्योंकि वी वन और we to अलग अलग है, ठीक है। ये छोटी छोटी गड़बड़ हो सकती है। एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम ले लेंगे तो two V two minus two V T H plus V two, और टू से टू कैंसिल हो गया और ये वी वन, तो इसको मैं थोड़ा सा रीअरेंज कर लेता हूँ, तो three V two minus two V T H, ठीक है, और ये V one as it is ले लेते हैं हम लोग इक्वेशन नंबर वन। अब इस इक्वेशन में आपका क्या है, वी वन, वी टी एच और वी टू, मतलब तीन अननोन है, हमें तीन इक्वेशन की जरूरत पड़ेगी सॉल्व करने के लिए। अब चलो एक नोडल ले लिया, दूसरा नोडल यहाँ पे लिख देते हैं, दूसरा नोडल इक्वेशन लिख देते हैं, तो V T H minus V two divided by one plus V T H minus five divided by three equal to zero. तीन एलसीएम ले लेंगे तो three V T H minus three V two plus V T H minus five equal to zero. तो कितना हो जाएगा, four V T H minus three V two equal to five. ये हो गई इक्वेशन नंबर सेकेंड। दो इक्वेशन हो गई। एक और इक्वेशन कहां से लाएंगे जिस पर डिपेंडेंसी, तो यहां से कुछ ला सकते हैं। अब देखिए ये एक ही एलिमेंट है और इनके अक्रॉस दोनों वोल्टेज है। ये वोल्टेज कौन सा फाइव वोल्ट हुआ ना, क्योंकि ये ग्राउंड है, तो ये है, तो हम ये बोल सकते हैं कि प्लस इधर और माइनस इधर। तो यहां पर एक इक्वेशन और फॉर्म की जा सकती है क्या, कि V T H minus five equal to V one. तो इसका मतलब है कि यहां पर वी वन की जगह हम लोग क्या, ये इक्वेशन नंबर थ्री, जहां जहां वी वन है वहां हम लोग V T H minus five put कर दे, तो अगर यहां पे पुट कर दे तो कितना हो जाएगा, three V two minus two V T H, और वी वन की जगह मैं पुट कर देता हूं वी टी एच माइनस फाइव। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो ये इधर की साइड में ले आते हैं, तो कितना हो जाएगा ये three V two minus three V T H equal to minus five, equation number four, ठीक है। और ये इक्वेशन को वापस से मैं यहाँ पे ला देता हूँ, तो ये कितना हो जाएगा माइनस थ्री वी टू और plus four V T H equal to five. अब दोनों को मैं ऐड कर देता हूं क्योंकि मुझे एडिशन से क्या हो रहा है डायरेक्टली, ये V2 V2 cancel हो गया, चार और माइनस तीन कितना हो गया ये VTH, और यहां ऐड हो गया तो प्लस फाइव माइनस फाइव दोनों जीरो, तो जीरो, तो VTH कितना हो गया जीरो। अब VTH zero हो गया, इसका मतलब है कि आपका जीरो डिवाइडेड बाय जो भी हो RTH, but अब न्यूमरेटर क्या हो गया जीरो हो गया, इसका मतलब पावर भी क्या है मैक्सिमम पावर जीरो वाट है। तो आंसर क्या हो गया, A is the correct answer. बहुत सारे स्टूडेंट सरप्राइज हो जाते हैं कि सर पावर जीरो बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि क्वेश्चन किस इस तरीके से दिया है कि कई बार रिजल्ट देख के हैरान हो जाते हैं स्टूडेंट कि ये क्वेश्चन कैसे, ऐसे सरप्राइज आपको GATE के एग्जाम में, एग्जामिनेशन में मिलेंगे। ठीक है, चलिए, तो बहुत खूबसूरत क्वेश्चन था जिसमें हमको VTH find out करना था, तो आपको इक्वेशन बनाना है, इक्वेशंस को सॉल्व करना है सिंपली तरीके से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 94. In the circuit shown below, the maximum power that can be transferred to the load ZL is. अब इस ZL पे Maximum Power Transfer कितना हो रहा होगा, है ना। तो मैं आपको एक चीज बताता हूं कि यहां पर इसको मैं ओपन करके, इस ZL को ओपन करके इसको VTH और RTH के फॉर्मेट में लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं। तो सपोज करिए इसको मैं हटा देता हूं और A और B टर्मिनल के क्रॉस यहां से VTH और RTH find out कर ले। RTH नहीं होगा, ZTH होगा। तो ये सर्किट कुछ इस तरीके से बन जाएगा। ये सर्किट बन जाएगा आपका AC VTH डिवाइड, और यहां पर ये हो जाएगा आपका ZTH, ZTH, और वापस फिर वापस से हम लोग कनेक्ट कर देंगे इसको, ZL को वापस कनेक्ट कर देंगे, ZL को वापस कनेक्ट कर देंगे। अब ZL का नेचर जो भी रहे हमें नहीं मतलब, ये ZL कनेक्ट कर देंगे, है ना, ZL। तो ZTH और VTH दोनों फाइंड आउट कर लेंगे, तो यहां पे फिर पता चल जाएगा कि इसमें ZL और इसमें क्या अंतर है। अच्छा, इतना आने के बाद आपको देखो यहां पर कुछ भी हो, ये रेजिस्टेंस है और कोई भी रिएक्टेंस हो, कुछ भी हो, हमें नहीं मतलब, तो जो भी पावर डिसिपेट होता है सिर्फ रेजिस्टेंस में ही होता है, ये RL में ही पावर डिसिपेट होता है, ये रेजिस्टेंस में ही आपका क्या होगा, पावर डिसिपेट होगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ZL फाइंड आउट करना है, ठीक है, ZL। और अगर आपका ये पूरा पूरा वेरिएबल है ना, क्योंकि ट्रांसफर मैक्सिमम पावर तो ये पूरा पूरा वेरिएबल है और ये वेरिएबल होता है, इसका मतलब ZL इक्वल टू कितना हो जाएगा, ZS का कॉन्जुगेशन, ZS का कॉन्जुगेशन मतलब ये जो ZTH है ये असल में ZS के बराबर है, इसका कॉन्जुगेशन हो जाएगा ZL, ठीक है। अब चलो अब फाइंड आउट करते हैं पहले, तो यहां पर VTH फाइंड आउट करते हैं। तो VTH क्या हो जाएगा, देखिए ये हो गया ओपन सर्किट, ये हो गया ओपन सर्किट मतलब करंट जीरो एम्पेयर है ना, और ये है आपका करंट सोर्स। करंट सोर्स इसका आरएमएस वैल्यू अगर देखूं तो ten root two divided by root two angle zero degree, angle zero degree हो गया। तो ये हो गया करंट, है ना, तो आरएमएस में निकाला है ना, क्योंकि हमें करंट आरएमएस में चाहिएगा, और यही करंट आपका कहां पे ट्रेवल करेगा, इसके अंदर ट्रेवल करेगा। मतलब है कि ये जो है आपका, ये VTH अगर मैं ले लेता हूं जो कि ओपन सर्किट रहेगा, तो VTH तो VTH कितना हो जाएगा, इसमें जो जाने वाला करंट इनटू दिस इंपिडेंस, तो हम क्या बोल सकते हैं डायरेक्टली कि VTH इक्वल टू कितना हो जाएगा करंट, करंट कौन सा जा रहा है ten, root two root two cancel हो गया, टेन एंगल जीरो इंटू इंपिडेंस कितना है, ये हो जाएगा जे ओमेगा एल, तो जे ओमेगा कितना है थाउजेंड और मिली कैंसिल हो जाएगा, तो ये टेन जे हो जाएगा, टेन जे सिंपली, तो ये हो जाएगा टेन प्लस टेन जे। अब इसका मैं मैग्नीट्यूड निकाल लेता हूं, तो ten angle zero into ten square, ten square तो दो अंडर रूट टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड का टेन बाहर और रूट टू यहाँ पे, और एंगल कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा। तो ये हो जाएगा VTH आपका two hundred root two angle forty five, ये हो गया आपका VTH। ठीक है, अब हमें ZTH find out करना है। ZTH यहां से देखेंगे हम लोग ZTH, तो ये हो जाए current source open circuit, open circuit हो गया तो सिंपली यही ब्रांच मिलेगी, तो हमारा ZTH कितना हो जाएगा, ZTH होगा टेन प्लस टेन जे, और यही हमारा सोर्स रेजिस्टेंस भी कहलाता है ZTH। अब ZTH आ चुका है, अब इसका Maximum Power Transfer का कंडीशन क्या है कि आपका ZL जो होना चाहिए वो कॉन्जुगेट होना चाहिए ZS का कॉन्जुगेशन, तो ये कॉन्जुगेशन मतलब टेन माइनस टेन जे, मतलब आपका टेन माइनस टेन जे होगा। बट रेजिस्टेंस क्या है आपका, रेजिस्टेंस तो वही है। अब Maximum Power निकालना है, सपोज करो Maximum Power निकालना है तो पावर मैक्सिमम निकालना है, तो ये हो जाएगा I square R M S into R L, और आर एल है क्या, आर एल आपका है, ये आर एल है, आर एल माइनस टेन, ये जो एक्सेस है ना, ये, ये अगर कंपेयर करें तो ये आपका जे एक्स, जे एक्स एल है ना, जे एक्स एल है, तो आर एल की वैल्यू कितनी है टेन है, तो इसका मतलब है कि करंट अगर आपका निकल जाएगा, करंट का स्क्वायर इनटू रेजिस्टेंस, और करंट क्या हो जाएगा, करंट आर एम एस अगर मुझे निकालना है, आर एम एस करंट मतलब कि ये यहाँ पे फ्लो होने वाला करंट, यहाँ पे फ्लो होने वाला करंट आपका, ये करंट I R M S बोले या फिर I L बोले जो भी है, तो ये करंट आपका V T H divided by Z L plus Z S, तो ये कितना हो गया VTH आपका two hundred root two angle forty five, magnitude से मतलब होता है वैसे तो हमें मैग्नीट्यूड ही निकालना, एंगल की भी जरूरत नहीं है। और यहाँ पे टेन प्लस टेन जे और plus ten minus ten J, तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, ये कैंसिल, ट्वेंटी, ट्वेंटी गया तो बीस एकम बीस, ten root two angle forty five, वैसे तो हमें टेन रूट टू से ही मतलब, मैग्नीट्यूड से ही मतलब है, तो टेन रूट टू का स्क्वायर इंटू आर एल कितना है टेन, तो ये हो जाएगा आपका सौ इंटू टू इंटू टेन, ठीक है, और यहाँ पर आपका हो जाएगा ये टेन। हम लोगों ने कहीं पे मिस्टेक करी है ना, कहीं ना कहीं, क्योंकि आंसर थोड़ा सा अप्रोप्रिएट नहीं लग रहा है मुझे। आ, ये मिस्टेक हुई है हमसे यहाँ पर, है ना, दो सौ टेन इंटू टेन हंड्रेड होगा ना, ये, ये हो गया हंड्रेड, हो सकती है हमसे मिस्टेक हो सकती है, hundred root two, hundred root two हो गया, तो यहाँ पर भी कितना हो जाएगा ये हंड्रेड रूट टू हंड्रेड, हंड्रेड रूट टू, तो ये आपका टेन टेन तो ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा आपका, इसको हटा देते हैं दो मिनट, तो ये हो जाएगा आपका hundred root two divided by twenty, तो बीस से पंजे सौ, तो फाइव हो जाएगा ये, ये हो जाएगा फाइव, तो यहाँ पर आपका है ना ये हो जाएगा फाइव, तो twenty five into two into ten, तो पचास और ये हो गया पाँच सौ वॉट, ठीक है। तो five hundred watt is the correct answer. हो सकता है मिस्टेक हो सकती है ना, ध्यान से करना। तो B is the correct answer for this question, ठीक है। तो यहां पर देखिए जेड एल इक्वल टू क्या हुआ, जेड एस हुआ था। सबसे पहले हम लोगों ने ये कंडीशन निकाली कि कौन सी कंडीशन है जिसपे Maximum Power Transfer, अ, फ्लो हो सकता है। तो ये आपका जो लोड रेजिस्टेंस इक्वल टू हमें पता चला कि आपका जो सोर्स इंपिडेंस है उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेशन ले लिया, फिर वीटीएच फाइंड कर लिया, फिर इस तरीके से पूरा प्रोसेस करके मैक्सिमम पावर फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। तो मजा आया इस क्वेश्चन में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 95। In the circuit shown below VS is the constant voltage source, constant voltage source and IL is the constant current load, है ना, कांस्टेंट करंट लोड है, रेजिस्टेंस दे रखा है। The value of IL, the value of IL that maximize the power absorbed by the constant current load. ये कांस्टेंट करंट लोड है, ये कितना मैक्सिमम पावर एब्जॉर्ब होगा, तो उसके लिए आपको आईएल की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो ये पूरा पूरा लोड है। अब सपोज करिए यहाँ पे इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं ना, वो लगता पता ही नहीं चलता कहाँ से शुरुआत करें। तो आप क्या करें, जब भी ऐसी सिचुएशन हो कि कहाँ से शुरुआत करना है, वापस आप बेसिक पे जाइए कि मैक्सिमम पावर ट्रांसफर में करा क्या था हमने। करा ऐसा था कि पहले करंट निकाला हम लोगों ने, है ना, इसमें जो जाने वाला करंट वो निकाला, और पावर जो है वो हम लोगों ने मैक्सिमम करी। पी इक्वल टू क्या लिखा, P L equal to I square R, R L लिखा ना हम लोगों ने। देखिए हम लोगों ने कैसे किया, P L equal to I L square R L, है ना। देखिए मैं आपको बताता हूँ बेसिक, बेसिक पे कहाँ है हमारा थ्योरी, कहाँ है ये, ये हम लोगों ने ऐसा लिखा और ऐसा लिखने के बाद करंट निकाला, करंट निकालने के बाद ये करंट वहां से पुट किया और पावर को आर एल के रिस्पेक्ट में हम लोगों ने क्या किया, डिफरेंशिएशन कर दिया। सेम चीज हमको सेम प्रोसेस यहाँ पे आजमाना, जब भी ऐसे नए क्वेश्चंस दिखे हमें कि पता नहीं चल रहा है। अब आप बोलेंगे सर रेजिस्टेंस, लोड रेजिस्टेंस तो है नहीं, बट लोड रेजिस्टेंस नहीं है तो हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर प्लस माइनस वी एल एक वोल्टेज अज्यूम कर लेते हैं। तो क्या पावर को हम ऐसा भी तो लिख सकते हैं कि P L equal to V L into I L, है ना। सोर्स के अक्रॉस पावर ऐसे ही लिखते हैं हम लोग, है ना। एक एज्यूम कर लिया हमने, मन से पोलरिटी ले ली, जो होगा देखा जाएगा, ठीक है। अब देखो यहां पर I L निकालना है अगर हमें, या फिर हमें केवीएल निकालना, थोड़ी देर के लिए केवीएल घूम जाए यहाँ पे, तो केवीएल घूम जाए और इसमें करंट आपका कौन सा है, I L current ही है। तो यहां से लिख सकते हैं हम लोग कि V S minus R into I L, ठीक है, इसको I L कर दीजिएगा, I L minus V L equal to zero. तो वी एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वी एल की वैल्यू हो गई V S minus R I L, ठीक है, ये हो गई वी एल की वैल्यू। अब इस वी एल की वैल्यू को हमें यहां पे पुट कर देना है, तो पी एल कितना हो जाएगा, पी एल हो जाएगा V S minus R I L into I L, है ना। और अब इसको वी एस I L और I L का स्क्वायर इंटू आर, ये हो गया पी एल। अब हमें क्या कंडीशन निकालनी है कि Maximum Power Transfer कब फ्लो होगा। मैक्सिमम कंडीशन के लिए हमें क्या करना है, D P L divided by D I L का डिफ्रेंशिएशन करके जीरो कर देना, जिसका डिफ्रेंशिएशन पहले कर देते हैं तो ये हो जाएगा वी एस, और यहाँ पे I L के रिस्पेक्ट में तो two I L R equal to zero. तो यहाँ पर हमें क्या मिल गया, यहाँ पर I L की वैल्यू मिल जाएगी V S divided by two R. तो ये हो गई I L की value V S divided by two R, V S divided by two R. तो यहाँ पे पूछा क्या आपसे, पूछा यही है कि the value of I L that maximise the power absorb by the constant current load is. तो आपका कांस्टेंट करंट लोड, ये हम लोगों ने देखिए पूरा का पूरा पावर लगाया, लोड के अक्रॉस पर पावर लिखा, उसमें जो केवीएल की एक्सप्रेशन बन रही थी उससे हम लोगों ने पावर का एक्सप्रेशन बनाया और Maximum Power Transfer की कंडीशन लगा दी। तो वो कंडीशन लगाने के बाद आपका जो I L आया है वो आया है V S divided by two R. तो हमारा ऑप्शन कौन सा मैच हो रहा है, ऑप्शन मैच हो रहा है B is the correct option for this question. क्या V S divided by two R is the I L value जिससे कि पावर मैक्सिमम हो सकता है। अच्छा, आपसे यहाँ पे ये पूछा जाता है कि पावर आपको मैक्सिमम निकालना है, पावर मैक्सिमम निकालना है, तो मैक्सिमम पावर के लिए क्या करते हैं हम लोग, फिर ये I L की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं, I L की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते तो हमें क्या मिल जाता, यहाँ पे मैक्सिमम पावर भी मिल जाता। ठीक है, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, इस तरह के क्वेश्चंस आपसे काफी पूछे जाते हैं। V S divided by two R is the correct answer for this question. आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है और अपने बेसिक्स को नहीं भूलना, जिस तरीके से बेसिक चलेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 96, in the circuit shown in the figure the maximum power delivered in the delivered to the resistor R. इस रजिस्टर में कितना मैक्सिमम पावर आपका जा रहा है। ठीक है, अब उसके लिए आपको क्या करना है, पावर मैक्सिमम इस रेजिस्टेंस के लिए करना है, तो यहां पर इसको ओपन कर दीजिए। ओपन करने के बाद P maximum equal to V T H square upon four R T H, ये आपको लगा देना है। तो इसको ओपन कर देते, तो थोड़ी देर के लिए मैं इसको वापस से कॉपी कर लेता हूं। ठीक है, ये मैंने कॉपी कर लिया, यहाँ पे कॉपी कर लिया। ठीक है, अब इस रेजिस्टेंस को हटा देता हूं मैं, रेजिस्टेंस को हटा देता हूं, ये मैंने रेजिस्टेंस को हटा दिया। अब मुझे यहाँ पे V T H find out करना है, ये हो गया मेरा वी टी एच। ठीक है, V T H find out करना है। अब देखिए वी टी एच मतलब कि ये टर्मिनल वोल्टेज वी टी एच। अब इस वी टी एच के लिए हमें ये जो वी नॉट है इसको एलिमिनेट करना पड़ेगा कहीं ना कहीं, तभी वी टी एच फाइंड आउट कर पाएंगे। और वी नॉट कहाँ है, यहाँ पर है वी नॉट, वी नॉट यहाँ है, तो यहाँ पे अगर करंट निकालें, I one current assume कर ले, तो I one current क्या निकल आएगा, फाइव डिवाइडेड बाय तीन प्लस दो कितना हो गया, फाइव के, किलो है ना, किलो है, तो ये हो जाएगा आपका one milli ampere, one milli ampere हो गया। और वी नॉट अगर निकालना है तो यहाँ पर टू के इंटू।
टू I one, तो I one की वैल्यू वन मिली, मिली और के से कैंसिल हो गया तो ये कितना हो गया, टू वोल्ट हो गया। टू हो गया तो ये वाली वैल्यू कितनी हो गई, हंड्रेड इंटू टू, टू हंड्रेड हो गई। और यहाँ पर अगर मुझे वी टी एच निकालना है तो वी टी एच नोडल लगा दे, V T H minus two hundred divided by ten K, ठीक है, plus V T H divided by forty K equal to zero, ठीक है। के से हटा दो पूरा का पूरा, के को कॉमन लेके उधर मल्टीप्लाई कर दो जीरो से तो जीरो हो जाएगा। इधर हम लोग फोर है ना, ये इसको कॉमन ले लो, टेन को कॉमन लेके भी हटा सकते हैं डायरेक्टली, तो फोर ले लो डायरेक्ट, तो कितना हो जाएगा ये, ये एलसीएम हो जाएगा, तो four V T H, four V T H और आठ दूनी आठ, आठ सौ प्लस ये हो जाएगा V T H equal to zero, ठीक है। तो ये कितना हो गया, five V T H equal to आठ सौ और वी टी एच कितना हो जाएगा, वी टी एच हो जाएगा पाँच अट्ठे चालीस, तो पाँच एकम पाँच और तीन पाँच छह तीस, one sixty volt is the Thevenin's voltage. तो अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है आरटीएच। अब देखिए आरटीएच निकालते टाइम पे बहुत अच्छे से ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पर आपके डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट दोनों सोर्स है। तो दो मेथड है आपके पास, या तो टेस्ट वोल्टेज लगाइए और उससे निकाल लीजिए। अब हमने वीटीएच तो फाइंड आउट कर ही लिया है, जब वीटीएच फाइंड आउट कर लिया है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे टेस्ट वोल्टेज भी लगा सकते हो या फिर आप शॉर्ट सर्किट से जा सकते हो, है ना। तो यहाँ पर शॉर्ट सर्किट आईएससी से भी जा सकते हो और आप टेस्ट वोल्टेज लगा के वी और आई का रेशियो भी निकाल सकते हो। बट मैं आईएससी से इसलिए जा रहा हूं क्योंकि वीटीएच ऑलरेडी मेरे पास फाइंड किया हुआ है, तो आईएससी ही फाइंड करना है, तो दोनों का रेशियो क्या हो जाएगा, आरटीएच हो जाएगा। अब जैसे ये मैंने शॉर्ट सर्किट किया तो ये हमारा ग्राउंड है, तो ये जीरो वोल्ट जीरो वोल्ट, तो ये ब्रांच हट जाएगी, पूरी तरीके से हट गई। और इस सर्किट में कोई इंपैक्ट पड़ेगा क्या इसकी वजह से, शॉर्ट सर्किट की वजह से? नहीं पड़ेगा, क्योंकि वी नॉट अभी कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा है। तो आप एज इट इज ये वाली कैलकुलेशन सेम निकलेगी, मतलब ये अभी भी 200 रहेगा, ठीक है। 200 रहा, ये चले गई ब्रांच हट गई क्योंकि दोनों के दोनों जीरो वोल्ट जीरो वोल्ट पे है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर जो आईएससी है वो बड़ी आसानी से आपका निकल गया 200 डिवाइडेड बाय टेन के, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका twenty, twenty milli ampere, twenty milli ampere. तो यहाँ पर आरटीएच जो हो जाएगा वो हो जाएगा VTH divided by ISC, वो हो गया 160 डिवाइडेड बाय 20, और मिली है तो ऊपर जाके आपका क्या हो जाएगा, किलो में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया 8, तो ये हो जाएगा आपका 8 किलो ओम, 8 किलो ओम हो गया, ठीक है। अब पावर निकालना है, मैक्सिमम पावर निकालना है। पावर निकालने के लिए P maximum equal to 160 into one sixty square तो दो बार लिख दिया मैंने, फोर इंटू ये कितना है 8 किलो, 8 इंटू किलो है तो 110 है ना, इस तरीके से कर दिया। अब इसको जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, दो शून्य से तो पहले शून्य शून्य गायब कर देते हैं, है ना। और ये सबसे पहले आठ एक कम आठ और आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह हो गया। और क्या है, चार चार चौक सोलह, तो चार दूनी आठ, तो eight divided by ten that is zero point eight watt is the answer, ठीक है। समझ में आया?
अब देखिए बहुत ही सिंपली तरीके से हम लोगों ने, अब देखिए जरूर हम जैसे टेस्ट वोल्टेज, अब आप बोलेंगे सर टेस्ट वोल्टेज वी और आई के ही रेशियो करके आएगा, उससे भी आंसर आएगा, बट बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर जैसे आईएससी किया, क्योंकि इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं जब भी हम शॉर्ट सर आईएससी करते हैं तो बहुत सारी टर्म्स एलिमिनेट हो जाती है। अभी तो यहाँ पर नहीं हुआ, बट कई कई सारे क्वेश्चंस में आप देखोगे जैसे हम ओपन सर्किट करते हैं तो अभी पिछला एक क्वेश्चन किया था, ओपन सर्किट किया था, तो यहाँ का current zero, I two current zero हो गया था, और उस तरीके से पूरा का पूरा हमारा डायरेक्ट यही वाला वोल्टेज वीटीएच बन गया जो टेन वीएल था, है ना। तो सिमिलर काइंड ऑफ जब भी हम लोग आईएससी करेंगे तो इस तरह के क्वेश्चन में बहुत सारी चीजें एलिमिनेट हो सकती है। तो आपको चारों तरीके से दिमाग खुला रखना है क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका लास्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको मैं दो मेथड से कराऊंगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। सो क्वेश्चन पढ़ते हैं, question number 97, assuming both the voltage sources are in phase, the value of R for which, कौन सी आर की वैल्यू, ये वाली आर की value, for which maximum power is transfer from circuit A to B। इस तरह के क्वेश्चंस बहुत सारे स्टूडेंट डाउट भी पूछते हैं मुझसे। अब देखिएगा इसको दो मेथड से करेंगे। फर्स्ट मेथड जो कि बहुत ही इजी है, फर्स्ट मेथड, ठीक है, इससे करेंगे। अब जब भी आपको एक सर्किट से दूसरे सर्किट जाना हो तो वोल्टेज क्या हो जाएगा, इस टर्मिनल, ये जो सोर्स वोल्टेज है ये क्या हो जाएगा, इसका हाफ हो जाएगा, मतलब 10 का आधा कितना हो जाएगा, 5 वोल्ट। तो ये टर्मिनल क्या कहलाएगा, 5 वोल्ट कहलाएगा। और यहां से इस सर्किट से जो करंट आ रहा है, ये करंट I1 और I2 current, ये दोनों के दोनों आपके रहेंगे बराबर, ठीक है। तो यहां पर देखें तो ये वाला टर्मिनल वोल्टेज कितना हो जाएगा, 3 वोल्ट कहलाएगा, ठीक है, इधर का 10 वोल्ट कहलाएगा, 10 वोल्ट कहलाएगा। तो यहां पर हम ये बोल सकते हैं कि एक तो हम लोगों ने क्या है आइडिया लगा लिया कि जब भी Maximum Power Transfer इस सर्किट से दूसरे सर्किट हो रहा है तो सप्लाई वोल्टेज का क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, ये वाला वोल्टेज हाफ हो जाएगा, ये प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। तो यहां पर हम ये बोल सकते हैं कि I1 और I2 current हमारा क्या है, सेम है, करंट एक, एक ही लाइन है तो एक ही करंट जा रहा होगा दोनों सर्किट में, है ना। अब देखिए यहां पर, यहां पर हम ये बोलेंगे 10 minus five divided by two equal to five minus three, क्योंकि जीरो, एसी जरूर है बट जीरो एंगल पे है ना, डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस। तो ये कितना हो गया पांच बाई टू और ये हो गया आपका टू बाई आर, तो ये हो गया आर इक्वल टू चार बाई दो दून चार divided by five, four by five, मतलब zero point eight ohm is the answer. तो ये था शॉर्टेस्ट मेथड। अब बहुत सारे स्टूडेंट को ये मेथड समझ में नहीं आ रहा कि सर क्या हाफ बोल रहे हैं, कैसे क्या बोल रहे हैं, प्रॉपर्टी हमें समझ नहीं आ रही, आप तो तरीके से बताओ। चलो सेकंड मेथड तरीके से चलते हैं। सेकंड मेथड में ये है कि ये जो वोल्टेज है आपका, ये यहाँ ये एक सर्किट है, यहाँ से Maximum Power Transfer इस वाले सर्किट में हो रहा है, तो ये एक तरह का हम ये बोल सकते हैं कि ये हमारा वीएल है, एक तरह का क्या बोल सकते हैं, वीएल वोल्टेज बोल सकते हैं। और यहाँ पर वीएल वोल्टेज एज्यूम क्या है ना, लोड वोल्टेज, एक तरह का इस सर्किट के लिए ये वाला जो टर्मिनल है ये लोड ही कहलाएगा ना। तो यहाँ पर अगर Maximum Power Transfer हो रहा होगा तो वो हमें देखना है। तो चलिए सेकंड मेथड डिस्कस करते हैं। तो ये सेकंड मेथड है। अब देखिए सेकंड मेथड में हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर इस टर्मिनल से आएगा तो ये वाला जो वोल्टेज अभी 5 वोल्ट नहीं रहा है ना, यहाँ पे वीएल वोल्टेज कहलाएगा, है ना। ये टर्म, ये सर्किट है, इसका जो आउटपुट टर्मिनल है वो लोड टर्मिनल कहलाएगा। तो हम लोगों ने इस तरीके से यहाँ पे वीएल लिख दिया है। अब यहाँ पर P equal to P L equal to V L into I L. अब यहाँ पर जो करंट है आपका I L current है, तो ये आई, ये जो करंट है ये पूरा I L current है। इस सेकंड मेथड के लिहाज से ये करंट यहाँ से यहाँ सब जा रहा है, तो ये लोड है तो लोड तरफ करंट जा रहा है, तो I L current हमने फाइंड कर लिया। I L current कितना है, ten minus three, ten minus three divided by two plus R, ये हो गया हमारा लोड करंट हो गया। और अगर हमने यहाँ पे केवीएल लिख दिया एक, तो यहाँ से केवीएल कितना हो जाएगा, ten minus two I L minus V L equal to zero. तो वी एल की वैल्यू कितनी हो गई, ten minus two I L. तो यहाँ पर वी एल की value ten minus two I L हो गई और I L की वैल्यू यहाँ पे तो पुट कर दिया, तो वी एल कितना हो गया, ten minus two I L है seven divided by two plus R, that is V L. और यहाँ पर पी एल इक्वल टू हम लोगों ने फाइंड यहाँ लिख दिया ten minus two seven divided by two plus R, और I L की वैल्यू वापस हम लोगों ने क्या कर दी है, ये I L वापस से seven divided by two plus R का मल्टीप्लाई कर दिया है। इसमें मल्टीप्लाई करिए और वेरिएबल क्या है यहाँ पे, रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालनी है, उसके रिस्पेक्ट में, रेजिस्टेंस के रिस्पेक्ट में आपको डिफरेंशिएशन करना है। पहला डिफरेंशिएशन करिएगा और उसको जीरो के इक्वेट करिएगा तो आर की वैल्यू आपको 0.8 मिल जाएगी। अब डिफरेंशिएशन आप कर सकते हैं ना, डिवीजन वाला, क्योंकि इसमें जाएगा तो टू प्लस are, फिर ऊपर नीचे होगा, इसमें ऊपर नीचे होगा, पूरा सॉल्व करिएगा तो आर की वैल्यू क्या मिलेगी आपको, 0.8 मिलेगी, ठीक है। सो इस तरीके से हमारा Maximum Power Transfer Theorem का ये लास्ट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ और हम लोगों ने superposition theorem, Thevenin's and Norton's और थर्ड इंपॉर्टेंट जो थ्योरम थी Maximum Power Transfer Theorem उसको भी कंप्लीट कर लिया है। उससे रिलेटेड हमने सारे क्वेश्चंस देख लिए Maximum Power Transfer Theorem से लगा के। ये हम लोगों ने देखा, पूरे थ्योरेटिकल पोर्शन देखा, उसके बाद एक एक करके न्यूमेरिकल देखे, चाहे वो एसी बेस्ड हो, डीसी बेस्ड हो, सारे न्यूमेरिकल हम लोगों ने करे हैं, ठीक है। तो अब पांच न्यूमेरिकल करवाए मैंने और पांच से ज्यादा की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि बार-बार वही कॉन्सेप्ट लग रहा है, बस आपको प्रैक्टिस करते रहना है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग दो बची हुई जो थ्योरम है हमारी, रेसिप्रोसिटी थ्योरम और मिलमैन्स थ्योरम, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट जो अभी प-, क-, किसके कंपैरिजन में, SPT, superposition theorem, Norton's and Thevenin's और एमपीटी, इन तीनों के कंपैरिजन में जो अगली दो थ्योरम है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट पता होने चाहिए, कभी-कभी यूज हो जाती है वो थ्योरम्स भी। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में रेसिप्रोसिटी और मिलमैन्स थ्योरम के साथ।